Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं गेहूं के आटे का बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और tasty nasta. आप एक बार इस नाश्ते को बनाकर खाएंगे तो समोसा, पेटीज़ और बर्गर खाना भी भूल जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सकें। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस चटपटे से नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले स्टफिंग तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमने लिए हैं तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू और इन आलूओं को हम इस तरह के कद्दूकस से अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। आप चाहें तो आलूओं को अच्छे से मैश भी कर सकते हैं। आलू को कद्दूकस करने से इसके अंदर बिल्कुल भी लम्स यानी कि गुठलियाँ वगैरह नहीं रहती हैं। तो अच्छे से इन्हें हम कद्दूकस कर लेते हैं। तो देखिए, तीनों आलू को हमने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। तो अब फटाफट से इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर, तकरीबन एक चौथाई चम्मच से भी कम। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। तो गरम मसाला हम आधा छोटा चम्मच ही डालेंगे। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे रेड चिली फ्लेक्स। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर, इससे हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। हरी मिर्च का टेस्ट इस नाश्ते में बहुत ही अच्छा आता है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें थोड़ा सा चटपटापन लाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नींबू का रस। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आप इसकी जगह पर अमचूर पाउडर या फिर चाट मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सारे मसालों को हम आलू में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारी ये चटपटी सी स्टफिंग बनकर रेडी हो चुकी है। तो इसे अब हम साइड में रख देंगे और अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पर। तो फ्रेंड, अब अपने नाश्ते के लिए हम आटा लगाएंगे, जिसके लिए लेंगे हम एक कप जितना गेहूं का आटा। इसे हमने अच्छे से छान लिया है। तो गेहूं के आटे को आपको अच्छे से छान लेना है, उसके बाद ही इस्तेमाल करना है। गेहूं का आटा हमने बोल में डाल दिया है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और थोड़ी सी रेड चिली फ्लेक्स। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया। तो इससे हमारे आटे में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा धनिया और मिर्ची का। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा गार्लिक भी ऐड कर सकते हैं अगर आप लहसुन खाते हैं तो। तो देखिए, सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब इसमें धीरे धीरे करके पानी डालेंगे और इसका हम सेमी सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। तो जैसे हम नॉर्मल चपाती बनाने के लिए आटा लगाते हैं उससे थोड़ा सा सॉफ्ट आटा लगाएंगे ताकि हमारा जो नाश्ता है वो जल्दी बन जाए। तो देखिए, आटे को हमने अच्छे से नीट कर लिया है और हमारा आटा लगकर तैयार हो चुका है। तो अब इसे हम रेस्ट पर छोड़ देंगे। जब तक कि आटा रेस्ट कर रहा है तब तक के लिए अपने नाश्ते के लिए हम एक बैटर तैयार करेंगे। तो बैटर बनाने के लिए हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे चावल का आटा। आप चाहें तो गेहूं का आटा भी ले सकते हैं, लेकिन चावल के आटे से बहुत ही अच्छा सा क्रिस्प आता है हमारे नाश्ते में। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना ज़ीरा। साबुत जीरा डालेंगे, आप चाहें तो पाउडर भी डाल सकते हैं। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी रेड चिली फ्लेक्स।
इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच जितनी सफ़ेद तिल। अगर आपके पास हो तो आप डालें, वरना आप इसे स्किप कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितनी कलौंजी। इससे हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा लुक आता है। तो कलौंजी का टेस्ट इस नाश्ते में बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया और सारी चीज़ों को हम पहले ड्राईली मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें धीरे धीरे करके पानी डालेंगे और इसका हम एक स्मूथ बैटर तैयार करेंगे। तो बहुत ज़्यादा पानी आपको नहीं डालना है, एक चौथाई कप जितना पानी डालना है उसे आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए बैटर की जो कंसिस्टेंसी है वो बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं होगी और बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं होगी। तो बैटर हमारा बनकर रेडी हो चुका है। तो अब अपने नाश्ते के लिए हम लेंगे चीज़ और इसे हम इस तरह से बड़े बड़े स्लाइसेस में कट कर लेंगे। तो बच्चों को चीज़ बहुत पसंद होता है, तो इसलिए हम यहाँ पर मोज़रेला चीज़ का इस्तेमाल करें। आपके पास जिस तरह की भी चीज़ है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप इसकी जगह पर पनीर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप इसे विदाउट चीज़ या पनीर भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इस तरह से अपनी सारी स्लाइसेस को कट करके रख लिया है। तो अब फटाफट से अपने आटे को हम चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से हमारा आटा स्मूथ हो चुका है। तो अब फटाफट से इसे हम कट कर लेंगे। तो इसे हम चार भाग में डिवाइड करेंगे। इस तरह से मीडियम साइज़ की इसकी हम लोइयाँ तोड़ेंगे और अपनी चारों लोइयों को हम हाथों से अच्छे से चिकना कर लेंगे। क्योंकि हमने इसमें धनिया वगैरह डाली है तो आपको इसे हाथों से अच्छे से स्मूथ कर लेना है। उसके बाद अपनी चारों लोइयों को हम साइड में रख लेंगे और अपनी एक लोई को ले लेंगे और इसे हम बेलना स्टार्ट करेंगे। तो बेलने से पहले हम इस पर थोड़ा सा सूखा आटा अप्लाई करेंगे ताकि ये चकले पर बिल्कुल भी चिपके नहीं। तो इस तरह से आपको इसकी मीडियम साइज़ की रोटी बेल लेनी है। जहाँ भी आपको लग रहा है कि यह चकले पर चिपक रही है, आप इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर इसे अच्छे से बेल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारी ये पहली रोटी बनकर तैयार हो चुकी है। इसी तरह से अपनी दूसरी रोटी को भी बनाकर तैयार करेंगे। तो इसे हमने साइड में रख दिया है ताकि ये आपस में चिपके नहीं। तो इस तरह से आपको इसे अलग अलग रखना है। तो चलिए फटाफट से अपनी दूसरी रोटी भी बेल लेते हैं। तो यहाँ पर हमने अपनी दूसरी रोटी को भी बेल कर तैयार कर लिया है। तो अब हमने जो अपनी स्टफिंग तैयार की है उसे हम इस तरह से इसके ऊपर रखकर इस तरह से रोटी के चारों तरफ अच्छे से फैलाएंगे। तो मेक श्योर कीजिएगा कि थोड़ी सी थिक लेयर लगाएं आप इस स्टफिंग की। तो इस तरह से स्टफिंग को फैलाने के बाद हमने जो अपनी चीज़ के स्लाइसेस को लिया था उसे हम इस तरह से इसके ऊपर रखेंगे और दूसरी रोटी से इसे हम अच्छे से कवर कर देंगे। इसके बाद अपने नाश्ते को हम शेप दे देंगे। तो सबसे पहले हम रोटी के कॉर्नर वाले साइड को अच्छे से निकाल लेंगे ताकि ये अच्छे से नाश्ते का शेप आ जाए। तो इस तरह से आपको इस सारी साइड को निकाल लेना है। उसके बाद इस तरह से आपको इसे पतली पतली स्लाइसेस में कट कर लेना है। तो यहाँ पर हमने दो स्लाइसेस कट कर ली है। तो जिसमें चीज़ है आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें चीज़ नहीं है उसे भी आप बनाकर खा सकते हैं। तो देखिए इस तरह से अपने सारे नाश्ते को हम बनाकर रेडी करेंगे और यहाँ पर हमारा बैटर भी रेडी हो चुका है। तो फटाफट से अपने बैटर में हम इसे डिप करेंगे और इसे हम डायरेक्ट तेल में डालेंगे। तो इस नाश्ते को फ्राई करने के लिए हम पहले थोड़े से तेल को गर्म होने के लिए रख देंगे। जैसे ही हमारा तेल मीडियम फ्लेम पर अच्छे से गर्म हो जाएगा, अपने नाश्ते को पहले हम बैटर में डिप करेंगे और इसे हम डायरेक्ट तेल में डालते जाएंगे। गैस की फ्लेम आपको मीडियम ही रखनी है। मीडियम फ्लेम पर अपने सारे नाश्ते को आपको डालना है और एक बार में जितने पैन में आ रहे हो उतने ही नाश्ते को फ्राई करना है, वरना ये आपस में चिपक जाएंगे।
जैसे ये एक साइड से अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगा, हम इसे पलट देंगे और पलट करके दूसरी साइड भी अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। तो बस मात्र पाँच से छः मिनट में हमारा नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। एक बैच को फ्राई होने में मात्र दो से तीन मिनट ही लगते हैं और आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। तो अब फटाफट से इस नाश्ते को हम निकाल लेंगे और इसी तरह से अपने बाकी बचे नाश्ते को भी फ्राई करेंगे। तो इस नाश्ते को बनाने में बहुत ही कम समय लगता है और चीज़ वाला नाश्ता बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो अगर आपके बच्चे चीज़ खाते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा चीज़ डालकर उन्हें देंगे तो ये बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने चीज़ वाले नाश्ते को भी फ्राई कर लिया है। तो चलिए फटाफट से अपने सारे नाश्ते को हम सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स बनकर रेडी हो चुका है हमारा ये गेहूं के आटे का बहुत ही ज़्यादा चटपटा और चीज़ी नाश्ता। आप देख सकते हैं खाने में ये कितना ज़्यादा टेम्पटिंग है और बनाना भी इसे बेहद आसान है। बहुत ही कम चीज़ों में यह नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट पर बताइएगा कि आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye and take care and thanks for watching.